Hello everyone, welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस आज की जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है इस टाइम। गाइस बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है वीडियो सेक्शन में लास्ट वीडियो में, जहां पर मैंने आप सभी लोगों को बताया था कि GRSE का रिजल्ट आउट हो चुका है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है कि सर GRSE का रिजल्ट तो आउट हो चुका है, रिटन टेस्ट का रिजल्ट आउट हो चुका है, skill Test का रिजल्ट जो होना है वो अभी होना बाकी है। Skill Test kaise hota hai, skill Test में कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, skill Test में क्या प्रैक्टिकल्स भी होते हैं, क्या हमें प्रैक्टिकल्स भी करके दिखाने होंगे जैसे डिप्लोमा में होता है, आईटीआई में होता है, क्या वो सारी चीज़ें रहने वाली है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम दोस्तों इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है, गाइज अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप सभी लोग जानते भी होंगे कि मैं daily officials updates, job recruitments update, vacancy से अपडेट, अपकमिंग रिक्रूटमेंट, आंसर की, एडमिट कार्ड, सभी से से रिलेटेड अपडेट लाता रहता हूँ। और मेरा सिर्फ मोटिवेशन इतना है दोस्तों, जितने ज़्यादा लोग हमसे जुड़ते जाएँ, कहीं ना कहीं आप भी होते इस प्लेटफॉर्म पर मेरी जगह, तो आप भी ये सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे थ्रू जुड़ें, हमारी, हमारे चैनल पर बने रहें। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लें। चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लूँगा मैं, आपका वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहला जो पॉइंट है डिप्लोमा जो GRSE का है, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स इंजीनियर्स लिमिटेड। दोस्तों यहाँ पर जो GRSE है, डिप्लोमा सुपरवाइजर की जो रिक्रूटमेंट थी उसका skill Test होना। पहली चीज़ जान लीजिए कि जो skill Test है दोस्तों वो सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर का होगा। मैक्सिमम कैंडिडेट्स skill Test में क्वालिफाई हो जाते हैं। आपका जो फाइनल मेरिट बनता है वो रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे ही बनता है, इसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। देखिए अब skill Test में प्रैक्टिकल्स कराते हैं कि नहीं कराते। देखिए दोस्तों skill Test में कोई भी प्रैक्टिकल वगैरह नहीं होते अभी तक का जो हुआ लास्ट टाइम, अभी मैंने ये जो भी मैं फीडबैक शेयर कर रहा हूँ दोस्तों वो सब लास्ट के टाइम में जो कैंडिडेट सिलेक्टेड है थे उनसे बात करके मैंने आप, मैं आप सभी लोग से ये फीडबैक शेयर कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर क्या होने वाला है, आपको नॉर्मली कहीं भी, कहीं भी आप skill Test करने जाएंगे तो जल्दी आपका skill Test में दोस्तों प्रैक्टिकल नहीं कराते, क्योंकि वो भी जानते हैं फ्रेशर्स के कैंडिडेट को बुलाया वो प्रैक्टिकल इतना अगर वो डिप्लोमा में किए भी होंगे लैब वगैरह तो उन्हें उतना ध्यान नहीं होता, तो वो नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें पूछते हैं। जैसे पहला जो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए अगर हम बात, बात करें तो मल्टीमीटर आ गया, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, मल्टीमीटर के बारे में वो पूछ सकता है कि ए सी डी सी पर कैसे काम कर सकता है। वो क्या करेंगे, आपको मल्टीमीटर दिखाएंगे, जो एक रियल मल्टीमीटर होता है दोस्तों। ऐसा नहीं वो सिर्फ मल्टीमीटर से क्वेश्चन पूछेंगे, बस आपके सामने मल्टीमीटर रख देंगे और बोलेंगे कि इसे बताओ भैया, इसे ऑपरेट कैसे करते हैं, इसे एसी पे ऑपरेट करना होता है कैसे करते हैं, इसे डीसी में ऑपरेट करना होता है कैसे कर सकते हैं, मल्टीमीटर से क्या क्या मेज़र कर सकते हैं, मल्टीमीटर से क्या मेज़र नहीं कर सकते, इसे कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, ये कौन सा मल्टीमीटर है। तो इसके बारे में आप दोस्तों क्या करिएगा, पहला जो टॉपिक मल्टीमीटर के बारे में बताया, आप यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा मल्टीमीटर, All About मल्टीमीटर, ऐसा जो भी आप सर्च कर लीजिएगा यूट्यूब पे, बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी यूट्यूब पर, जहाँ पे बहुत सारे लोगों ने अगर मल्टीमीटर नहीं भी देखा है, कोई शर्माने की बात नहीं है, आप देख लीजिएगा मल्टीमीटर कैसा होता है, उसे ऑपरेट कैसे करते हैं, वो एसी डीसी पर कैसे आप उसको चला सकते हैं, कब आप क्या आप कर दे उसमें कि एसी चल जाएगा और क्या सेलेक्ट कर दे वो आप डीसी चल, डीसी, डीसी मतलब कहने का मतलब डीसी चीज़ों को मेजर करेगा, डीसी करंट डीसी वोल्टेज को मेजर करेगा। तो ये सारी चीज़ें भी आप देख सकते हैं मल्टीमीटर के बारे में, ठीक है।
दूसरी चीज़ दोस्तों, हो सकता है आपको मेगर दिखा दें और पूछ दें कि भाई बताओ ये क्या है, ठीक है। आप मेगर दिखा दिया, आपसे यही नहीं बता पाए कि मेगर कि ये ये क्या चीज़ है, तो वो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। आपको मेगर दिखा देगा, मेगर पूछेगा क्या है, और थोड़े बहुत आप नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें, ऐसा नहीं है कि बहुत कठिन चीज़ें, नॉर्मल नॉर्मल चीज़ें आप मेगर के बारे में पढ़ लीजिए। इसी तरह सीरीज कनेक्शन, पैरेलल कनेक्शन में बल्ब को चलाना, ये सारी चीज़ें भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। टेस्ट टेस्ट लैंप जो होते हैं वो सारी चीज़ें आप देखेंगे, यूट्यूब पर देख सकते हैं, उनके बारे में चीज़ें पूछेगा। जैसे आपको कोई रिले दे दिया, पूछिए ये क्या है, तो आप थोड़ा सा रिले की फ़ोटो वगैरह देख के जाइए, रिले की डिफिनीशन देख के जाइए, रिले के बारे में जान लीजिए कि रिले क्या है। आप, मुझे उम्मीद है कि आप समझ भी रहे होंगे बातों को कि मैं क्या आपको बताना चाहता हूँ। जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं बेसिक से आने वाले, कोई हाई फाई क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं। जैसे दो तीन जो फेमस फेमस रिले हैं, इंडक्शन रिले, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले, ये थोड़ा सा फिगर देख लीजिएगा आप, इनका इनका फिगर जरूर देख लीजिएगा। मैं बुक वाले फिगर की बात नहीं कर रहा हूँ, ओरिजिनल फिगर देख लीजिएगा यूट्यूब पे। उससे क्या होगा, आप डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि भाई ये इंडक्शन रिले है या फिर ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले है। कभी-कभी एग्जाम में ये भी रिले डायरेक्ट रिले दिखा के आपको पूछ लेगा क्वेश्चन, या फिर कोई ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट दिखा देगा, वोल्ट मीटर दिखा देगा या आमीटर दिखा देगा। ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि आपको डायरेक्ट एक कोई मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट रख दिया और पूछ लिया आपसे कि भाई ये बताओ ये वोल्ट मीटर है, आमीटर, ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है। तो बहुत सारे लोग पहली बार देखते हैं, लैब वगैरह नहीं किए होते, तो वो समझ नहीं पाते इनको मैं कौन सा बताऊँ, इसे वोल्ट मीटर बताऊँ, आमीटर बताऊँ। तो क्या होता है, आप स्केल देख लीजिए दोस्तों, स्केल देख लीजिए, आप समझ जाएंगे। वहाँ पे लिखा होता है वी लिखा होगा, समझ लीजिएगा वोल्ट मीटर है। तो इस तरह से थोड़ा सा कॉमन सेंस आपको लगाना है, आपको हड़बड़ाना नहीं है। जैसे आमीटर होगा तो आई लिखा होगा, करंट एम्पियर, एम्पियर लिखा होगा उस पर, तो आप समझ जाएंगे कि हाँ भाई ये दिक्कत है या फिर ये इंस्ट्रूमेंट होने वाला है। उसी तरह अगर आप मेगर ले लें तो मेगर में आप ओम वगैरह देख लेंगे, किलो ओम, मेगा ओम देख लेंगे, तो उससे आप मतलब उस, उसकी स्केल पे तो आप कॉमन सेंस से समझ जाएंगे कि ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है। और दो तीन चीज़ें और मैं सजेस्ट कर सकता हूँ। देखिए दोस्तों, जैसे मैकेनिकल और सिविल वाले हैं वो भी अपने रिस्पेक्टिव ब्रांच के हिसाब से टूल्स के बारे में पढ़ ले, टूल्स भी थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिकल वाले भी देख ले। वायरिंग जैसे आपको कॉपर लग दिखा दिया, जैसे लास्ट टाइम कैंडिडेट्स थे मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्हें लग दिखा दिया था, कॉपर लग दिखा दिया था, पूछा ये क्या है, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब जो चाहे वो कोई भी ब्रांच हो आपकी, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, सिविल हो, आप जितने भी अपने ब्रांच से रिलेटेड टूल्स होते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, वो सब चीज़ें उनकी फ़ोटोज़ वगैरह और या फिर उनमें जो भी दो तीन टाइप के होता है उनमें डिफ्रेंशिएट करके ज़रूर जाएँ, ताकि आपके दिमाग में बना रहे। आप अभी से क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपको टाइम ही नहीं देना, दो से अगर तीन घंटा भी दे दे अगर आप, तो ये मोर देन इनफ है। आप यूट्यूब पे वीडियोस देखिए, जो आपको लगता है कि भूल रहे हैं उन यूट्यूब उन वीडियोस को आप डाउनलोड करके रख लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए और दो तीन बार देखिए दिन भर में, क्योंकि आप वीडियोज़ देखना ईजी है। थोड़ा सा क्या होता है, वीडियो देखने से आप विजुलाइजेशन डायरेक्ट होता है और चीज़ें डायरेक्ट समझ में आती है। अगर आप कोई बुक या फिर कोई साइट से पढ़ रहे हैं, थ्योरी पढ़ रहे हैं, तो वो थोड़ा सा आपको याद करने में टफ होता है। इलेक्ट्रिकल वाले दोस्तों देखिए जितनी वायरिंग्स वगैरह है और बोर्ड वगैरह, बोर्डिंग्स वगैरह, और इसके अलावा एक चीज़ और, फ्यूज़।
चाहे वो कार्टिस फ्यूज हो, एचआरसी फ्यूज़ हो, ये सारे फ्यूज़ दोस्तों आप एक बार इनकी फ़ोटोज़ वगैरह, पुराने फ्यूज़ जितने भी हैं, नए भी फ्यूज़ हैं, इनकी फ़ोटोज़ वगैरह ज़रूर देख के जाए, ठीक है। मे बी आपसे फ्यूज़ के बारे में पूछ लीजिए फ्यूज़ कौन सा है। देखिए, और जो एक डिज़ाइन की वैकेंसी थी दोस्तों, उसमें क्या था, बहुत सारे कैंडिडेट्स को डिज़ाइन में आपको एक डिज़ाइन दे दिया और आपको कंप्यूटर दे दिया जाएगा कि आप ये डिज़ाइन बना के देखाइए। उनका थोड़ा सा मामला टफ होता है डिज़ाइन वालों के लिए, लेकिन नॉर्मली जो इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, सिविल है, इनके लिए बहुत ज़्यादा कोई आफत नहीं आने वाली। आपको नॉर्मल नॉर्मल के क्वेश्चन वो वो भी जानते हैं कि ये फ्रेशर्स के कैंडिडेट्स हैं, इन्हें बहुत ज़्यादा डीप में क्वेश्चन पूछना कहीं से भी सही बात नहीं है। और इसके अलावा दोस्तों आप जितने भी मोटर्स वगैरह, चाहे वो डीसी मोटर हो, चाहे वो इंडक्शन मोटर हो, चाहे वो सिंक्रोनस मोटर हो या सिंक्रोनस जनरेटर हो, सभी के वर्किंग प्रिंसिपल जरूर पढ़ के जाइएगा कि कैसे वो मोटर मूव कर रही है, लेफ्ट हैंड साइड रूल कैसे लग रहा है, राइट हैंड साइड रूल कैसे लग रहा है, सिंक्रोनस मशीन में लेंज लॉ कैसे प्रूव हो रहा है, ये सारी चीज़ें दोस्तों एक बार की आप जरूर देख के जाइए, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करके जाइए। हो सकता है मे भी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो, लेकिन फिर भी एक बार आप नए तरीके से देख के जाएंगे तो वो चीज़ें आपके दिमाग में बैठी रहेंगी, तो आप अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। तो ये कॉमन कॉमन क्वेश्चंस है दोस्तों जो आपसे वहाँ पे पूछने वाला है। फेरांटी इफेक्ट, को कोरोना इफेक्ट, ये सारी चीज़ें भी आप पूछ लीजिएगा। नॉर्मल नॉर्मल के क्वेश्चन देखिए, जो वहाँ पे बैठे हैं, जो Skill Test आपका लेते हैं, वो दोस्तों ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइज हैं, वो जो अपने टाइम के क्वेश्चन उन्हें याद रहते हैं वही वो पूछ पाते हैं, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, आप अपने साइड से पूरा करेंटली अपडेट होके जाना है, ताकि आप उसे कोई भी क्वेश्चन पूछें उसमें आपको डंप नहीं होना है। और जो भी क्वेश्चन दोस्तों आपको नहीं आता है उसमें कुछ एक्स्ट्रा प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मली बोल सकते हैं कि सॉरी सर, इसका जवाब मुझे नहीं पता। अगर आप गलत बताएंगे तो ये गलत इंप्रेशन पड़ेगा, लेकिन अगर आप हल्की सी स्माइल देते हुए ये बोल देंगे सॉरी सर इसका जवाब हमें नहीं पता है, तो कहीं ना कहीं वो भी समझेगा इस चीज़ को कि लड़का फ्रेशर्स है, कैंडिडेट्स है। और एक चीज़ जान लीजिए कि Skill Test में जल्दी कोई फेल नहीं होता दोस्तों, बहुत रेयरेस्ट केस है। बाकी फाइनल जो मेरिट होता है दोस्तों वो आपकी कह सकते हैं कि रिटर्न बेसिस पे बनती है। तो पॉजिटिव माइंडसेट के साथ जाइए आपको Skill Test के लिए ऑल the best. Video कैसी लगी दोस्तों, हमारा ये हेल्प कैसा लगा कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताइएगा। और कोई डाउट हो तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। मैं आप सभी लोग को पूछ के, जो भी मगर मुझे नहीं भी पता होगा, मैं सिलेक्टेड कैंडिडेट से पूछ के आप सभी लोग को रिप्लाई कर दूंगा। तो होपफुली दोस्तों आप सभी लोग की इन्फॉर्मेशन उपयोगी साबित हुई। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks watching this video, see you next time.